Shri Radhe. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नई कथा लेके आया हूँ। आज की कथा है कि भगवान श्री कृष्ण का नाम लड्डू गोपाल कैसे पड़ा। हम सभी देखते हैं कि लड्डू गोपाल की बड़ी सेवा की जाती है, लेकिन ये लड्डू गोपाल जी कहाँ से आए, तो जो कथा प्रचलित है वो मैं आपको सुनाऊंगा। भगवान श्री कृष्ण के एक भक्त थे जिसका नाम था Kumbhandas जी। ये Kumbhandas जी भगवान की सेवा में ही रहते थे और इनके घर भगवान का एक श्री विग्रह था जिसमें भगवान श्री कृष्ण बंसी बजाते हुए थे। ब्रज में रहते, भगवान की सेवा करते, भक्ति करते थे। एक बार वृंदावन से इनके पास न्योता आया कि आप आइए और भागवत की कथा करिए। लेकिन इन्होंने कहा कि भाई हम तो अपने ठाकुर जी की सेवा में रहते हैं, हम कथा नहीं कर पाएंगे। तब लोगों ने काफ़ी आग्रह किया, काफ़ी जोर दिया, तो प्रेमवश ये कथा करने के लिए इन्होंने हाँ भर दी कि ठीक है, मैं भागवत की कथा कहूँगा। अब देखिए, इन्होंने हाँ तो भर दी, लेकिन इन्हें चिंता हो गई कि अब मैं ठाकुर जी की सेवा कैसे करूँगा, भोग कैसे लगाऊंगा, कैसे उनकी आरती करूँगा, ये सब सोचने लगे। तभी इनके पास इनका बेट-, बेटा बैठा था जिसका नाम था रघुनंदन। उन्होंने अपने बेटे रघुनंदन जी को कहा कि बेटा तुम एक काम करोगे? बोले क्या पिताजी? उसने कहा कि बेटा तू ठाकुर जी को भोग लगाना, भोग बना के मैं तेरे को दे के जाऊंगा और आप ठाकुर जी को भोजन कराइएगा। उसने कहा ठीक है पिताजी। Kumbhandas जी ने भोग बनाया और सुंदर थाली सजाई और अपने बेटे को दी है। कहा कि आप इस समय ठाकुर जी को भोग लगा देना, मैं कथा करने जा रहा हूँ। Kumbhandas जी कथा करने चले गए। अब देखिए क्या होता है, वो तो कथा कर रहे हैं, यहाँ इनका बेटा ठाकुर जी के सामने गया और ठाकुर जी से कहता है कि हे ठाकुर जी, मेरे पिताजी ने कहा है कि आपको मैं भोजन कराऊं, भोग लगाऊं, तो आप भोजन कीजिए, आइए और मेरा भोग ग्रहण कीजिए। लेकिन ठाकुर जी तो नहीं आए। अब तो रघुनंदन परेशान हो गया, बार बार आग्रह किया। रघुनंदन सोचने लगा, जैसे हम दोनों हाथों से भोजन करते हैं ऐसे ही ठाकुर जी भी आज भोग लगाएंगे। काफ़ी देर हुई, काफ़ी मिन्नत की है, विनती की है, तो ठाकुर जी छोटा सा बाल रूप लेके आए और दोनों छोटे छोटे हाथों से भोजन किया है। रघुनंदन काफ़ी खुश हुआ। अब शाम को कथा विश्राम के बाद जब Kumbhandas जी घर आए तो उन्होंने कहा कि बेटा ठाकुर जी को भोग लगाया तूने? बोले हाँ पिताजी। बोले अच्छा, कुछ प्रसाद बचा हो तो मुझे दे दो।
उसने कहा कि पिताजी मैं प्रसाद कहाँ से दूं, ठाकुर जी तो सारा भोजन खा गए। बोले हैं सारा खा गए? बोले हाँ। उन्होंने सोचा कि मेरा बेटा शायद इसने खुद खा लिया होगा, इसलिए कह रहा है कि ठाकुर जी ने सब भोजन खा लिया। अब देखिए अगले दिन फिर से यही क्रम चला। कुंभनदास जी ने भोजन बनाया, अपने बेटे को दिया और कहा भोग लगा देना। सेम वही क्रम हुआ। भोजन ठाकुर जी के सामने रखा है, ठाकुर जी से विनती की है अब भोजन आरोग्य। तो ठाकुर जी आए हैं, छोटे छोटे दोनों हाथों से फिर खाते हैं और चले जाते हैं। ऐसा करते करते पूरे सात दिन बीत गए। सात दिन की श्रीमद् भागवत होती है, उसका विश्राम हुआ है। और सातों दिन यही कर्म चला। कुंभनदास जी जब कहते कि बेटा भोजन दो, तो कहते भोजन तो प्रसाद तो सारा ठाकुर जी ही खा गए हैं। अब जब विश्राम हुआ है तो अगले दिन कुंभनदास जी ने सोचा कि मैं छिप के देखूंगा कि ठाकुर जी कैसे भोजन करते हैं और मेरा बेटा फिर झूठ बोलेगा तो क्यों बोलेगा, बच्चा ऐसे झूठ नहीं बोल सकता है, छोटा सा बेटा है। तब कुंभनदास जी ने वही किया, भोग बनाया है, अपने बेटे को कहा कि बेटा ठाकुर जी को भोग लगा दो। वो गया और देखना कुंभनदास जी पीछे से छिप के देख रहे हैं। उन्होंने आज भोग में लड्डू बनाए हैं, लड्डू की थाली है। लड्डू की थाली लेके वो बेटा गया और ठाकुर जी के सामने जाके कहा कि हे ठाकुर जी, आप भोग लीजिए, ग्रहण कीजिए, प्रसाद पाइए। तब देखते ही देखते हैं वो श्री कृष्ण जी का विग्रह छोटा सा बाल रूप हो गया। और जैसे ही बाल रूप श्री विग्रह बना है, एक हाथ में तो लड्डू है, आपने देखा होगा लड्डू गोपाल जी के, और दूसरी हाथ से वो खा रहे हैं लड्डू। जैसे ही वो लड्डू हाथ में था, लड्डू खा रहे थे, कुंभनदास जी भाग कर आए हैं, दौड़ कर आए हैं और चरणों में गिर गए हैं। हे ठाकुर जी, आप भोग लगा रहे हैं, इतनी कृपा की, मैं तो सोच रहा था कि मेरा बेटा ही भोग लगाता है, लेकिन नहीं नहीं ठाकुर जी, आप ही भोग लगा रहे थे। आप इस सुंदर वेश में हैं। जैसे ही दौड़कर चरणों में गिरे हैं, विनती करी है, तभी भगवान का वो बाल रूप लड्डू गोपाल के रूप में परिवर्तित हो गया, वैसा का वैसा रह गया। और कहते हैं तभी से भगवान श्री कृष्ण के लड्डू गोपाल जी की इस रूप में सेवा की जाती है। तो ये लड्डू गोपाल की कहानी बड़ी ही प्यारी कुंभनदास जी, रघुनंदन जी की, और हम सबके लिए जो लड्डू गोपाल की सेवा करते हैं वो जानते हैं कितना प्रेम लड्डू गोपाल से होता है।
तो ये कथा मैं आपके लिए लेके आया। अब एक बात और कहूँगा, कुछ दिन पहले मेरे पास एक मैसेज आया, उसमें एक लड़का है, भगवान कृष्ण की भक्ति करता है, नाम तो मैं नहीं लूँगा, लेकिन वो जिद करा। उसने क्या जिद की कि ठाकुर जी के सामने भोजन रखा और कहा आप जब तक नहीं खाओगे मैं भी नहीं खाऊंगा। तो प्लीज़ सभी से निवेदन है, आप ऐसा कुछ भी ना कीजिएगा, जिद नहीं कर सको तो प्रेम करना, ना हो तो वो भी मत करना, केवल नाम ले लो भगवान का काफ़ी है, कुछ मत करो, जो आप करते हो वो ही करते रहिएगा, लेकिन जिद मत कीजिएगा। प्रेम में कभी जिद नहीं होती। तो ऐसा करना कहीं ना कहीं आप भगवान को कष्ट दे रहे हो। फिर आप कहेंगे ये कथा, ये भक्ति की पराकाष्ठा है, हमें इनसे सीखने को मिलता है। जो वो करे हमें वो नहीं करना है। हमारा प्रेम कितना है, सीधी सी बात है, हमें भगवान से अपना प्रेम बढ़ाना है। और लड्डू गोपाल जी तो आपने देखा होगा, किसी के तो दूध पीते हैं, जल पीते हैं। मैंने एक वीडियो भी बनाया, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये सभी करते रहते हैं और किसी के ना भी पिए तो उसमें क्या है? क्या आपके लड्डू गोपाल कम है? क्या आपका उनसे प्रेम कम है? कभी भी ऐसा विचार मन में मत लाना। प्रेम है तो है, बस, कोई कामना नहीं, प्रेम प्रेम होता है। तो आप सभी खूब सेवा करिएगा, खूब नाम लीजिएगा। और आज के प्रसंग को, आज की कथा को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय श्री राम, जय जय श्री राधे।